हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Budget Buy में। दोस्तों आज हम लेके आए हैं Realme की तरफ से Realme 9 Pro Plus। दोस्तों ये एक लेटेस्ट डिवाइस है Realme की तरफ से एंड ये नाइन सीरीज़ का प्रो प्लस वर्जन है, मतलब टॉप वर्जन है। इसमें दोस्तों ये लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो Realme 9 Pro Plus 5G लिखा हुआ है, राइट साइड में Realme है। बैक साइड में इसके कुछ जनरल फीचर्स हैं, लाइक सोनी का कैमरा है, Dimensity 920 5G processor है, 60 वाट का आपको सुपर चार्ज मिल जाता है एंड 90 हर्ट्ज़ का सुपर एमोलेड डिस्प्ले है। ओके एंड दोस्तों अगर इसके कलर्स की बात करें तो दोस्तों ये तीन कलर्स में अवेलेबल है। मेरे पास जो कलर है वो मिडनाइट ब्लैक है एंड दूसरा sunrise blue and aurora green करके दो कलर्स आते हैं। एंड दोस्तों इसमें तीन वर्जन आपको मिल जाते हैं, एक सिक्स वन ट्वेंटी एट, मेरे पास जो वर्जन है वो एट वन ट्वेंटी एट है एंड तीसरा एक आपको eight two fifty six version मिल जाता है। एंड दोस्तों अगर इसके प्राइसिंग की बात करें तो ये बॉक्स प्राइस है इसका थर्टी थाउजेंड रुपीज़, लेकिन दोस्तों ये फर्स्ट सेल में मुझे ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ में मिला विथ एच डी एफ सी के डिस्काउंट के साथ। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गवाए जल्दी से इसकी Unboxing करते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। ओके, तो फिलहाल साइड में इसमें मेरे ख्याल से आपको केस मिल जाएगा। हाँ केस है और सिम इजेक्टर टूल है। हाँ यहाँ पे सिम इजेक्टर टूल है। Realme का सेफ्टी गाइड है, ये कौन पढ़ता है वैसे भी आजकल। Realme क्विक गाइड, ये सब रखते हैं साइड में। एंड ये केस है, इसको साइड में। एंड दोस्तों ये अपना मेन डिवाइस है, इसको फिलहाल रखते हैं साइड में। एंड बॉक्स के अंदर दोस्तों आपको 60 वाट का सुपर डार्ट चार्जर मिल जाता है। यहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, आप देख सकते हैं 60 वाट सुपर डार्ट चार्जर। ओके, इसमें भी प्लास्टिक पैकिंग है। एंड दोस्तों आपको यहाँ पे यूएसबी केबल मिल जाएगी टाइप सी। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं दोस्तों, यूएसबी की क्वालिटी ठीक ठाक है, जिसमें आपको फोकस करके दिखाता हूँ। टाइप सी यूएसबी केबल है। ओके दोस्तों इन सबको रखते हैं फिलहाल साइड में और बढ़ते हैं अपनी डिवाइस की तरफ। दोस्तों डिवाइस के ओवरव्यू की बात करें तो डिवाइस के फ्रंट में आपको 6.4 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है with 90 hertz of refresh rate. And दोस्तों इसमें आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। डिवाइस के अपर लेफ्ट कॉर्नर में यहाँ पे एक 16 मेगापिक्सल का कैमरा है with f two point four aperture. And device के अगर लेफ्ट में देखें दोस्तों, जस्ट मैं आपको दिखा देता हूँ, लेफ्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम अप डाउन की है एंड यहाँ पे सिम ट्रे है। राइट साइड में सिर्फ दोस्तों इसका लॉक अनलॉक की है, अगर आप चेक कर सकते हो। डिवाइस के बॉटम में अगर देखें तो यहाँ पे आपको three point five M M audio jack मिल जाता है, एक नॉइस कैंसलेशन माइक है, U S B type C charging port and यहाँ पे ऑडियो आउटपुट ग्रिल है। अगर टॉप साइड में देखें तो यहाँ पे सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक है।
इसके बैक साइड में आपको प्रीमियम ग्लास फिनिश मिलता है दोस्तों, एक शाइनी आपको दिखाई देगा, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये ग्लास है, ओके, ना कि कोई प्लास्टिक या फिर मेटल बॉडी। एंड दोस्तों यहाँ पे ट्रिपल कैमरा सेटअप है, जिसमें से दोस्तों जो प्राइमरी कैमरा है वो सोनी का 50 मेगापिक्सल का कैमरा है with Sony I M X seven double six sensor and with F one point eight aperture के साथ। ओके दोस्तों जो सेकेंडरी कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है with F two point four aperture. And दोस्तों ये जो थर्ड कैमरा है यहाँ पे ये 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है with F two point four aperture. And यहाँ पे दोस्तों एक फ्लैश लाइट है, मेरे ख्याल से दोस्तों यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा भी है 50 मेगापिक्सल का विथ ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। दोस्तों डिवाइस अपना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों मैंने जस्ट नोटिस किया, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे रैंडम ऐप्स बहुत सारे हैं, लाइक बुकिंग, ये फिनशेल, जोश, ये सब दोस्तों आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। एंड दोस्तों यहाँ पे मैं आपको सेटिंग्स में जाके डिवाइस की डिटेल्स बता देता हूँ अबाउट डिवाइस। यहाँ पे आप दोस्तों चेक कर सकते हैं, यहाँ पे Dimensity 920 जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। एंड दोस्तों ये 6 नैनोमीटर बेस्ड चिपसेट है and with Mali G sixty eight C P U के साथ आपको मिल जाता है। ओके एंड दोस्तों इसकी अगर स्टोरेज की बात करें तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, रैम है इसका एट जी बी। एंड दोस्तों मेरे पास ये यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे थ्री जी बी लिखा हुआ है, ये मेमोरी, मेमोरी बेस्ड रैम है। एंड दोस्तों ये डिवाइस की स्टोरेज की कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, यहाँ पे वन ट्वेंटी जी बी की मेमोरी है। ओके एंड दोस्तों अगर इसके एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो यहाँ पे इसका एंड्रॉइड वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व। सो डिवाइस के बैटरी की अगर बात करें तो डिवाइस में आपको four thousand five hundred M H की बैटरी मिल जाती है विथ 60 वाट का सुपर डार्ट चार्ज आपको यहाँ पे मिल जाता है। दोस्तों डिवाइस के अगर कैमरा की बात करें तो डिवाइस में आपको night mode, street mode, video, photo, portrait, 50 megapixel and more में डिफरेंट मोड्स दिए गए हैं आपको यहाँ पे, जैसे प्रो मोड है अगर आपको मैनुअली फ़ोटो क्लिक करना है, पैनोरमा मोड है, then ultra macro shots, then film mode है, slow motion, time lapse, dual view video mode है, इसमें आप फ्रंट एंड बैक कैमरा दोनों ऑन रख सकते हैं। टेक्स्ट स्कैनर का आपको कुछ स्कैन करना है, starry mode and tilt shift. Okay and दोस्तों यहाँ पे अगर फ़ोटो में अगर सेटिंग्स की बात करें तो टॉप में आपको flash light, H D R, A I अगर आपको ऑन ऑफ रखना है, एंड यहाँ पे 4.3 एस्पेक्ट रेशियो है, अगर आपको फुल चाहिए तो आप यहाँ से फुल कर सकते हो, अगर आपको 4.3 चाहिए या फिर कुछ डिफरेंट चाहिए 16.9 तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। एंड अगर इसकी सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पे आपको यहाँ पे टाइमर मिल जाता है। एंड यहाँ पे दोस्तों इसके जनरल सेटिंग्स है, शटर साउंड। अगर इसके वीडियो की सेटिंग्स की बात करें तो यहाँ पे आपको same flash light, A I on off, टेन एटी पी या फिर रेजोल्यूशन आपको सेवन ट्वेंटी या फिर फोर के में सेट करना है तो आप यहाँ से सेट कर सकते हो। एंड दोस्तों यहाँ पे अगर इसके सेटिंग्स है, एंड दोस्तों अगर यहाँ पे आपको फ्रेम रेट का ऑप्शन यहाँ पे thirty and sixty, ten eighty P में दोस्तों आपको थर्टी एंड सिक्सटी का मिल जाता है, सेवेंटी सेवन ट्वेंटी में भी आपको थर्टी एंड सिक्सटी का मिल जाता है, लेकिन फोर के में दोस्तों आपको सिर्फ थर्टी का मिलता है, सिक्सटी एफ पी एस का आपको फ्रेम रेट नहीं मिलता है। ओके, आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं, लाइक टेन एटी पी में मेरे को सिक्सटी एफ पी एस चाहिए तो मैं यहाँ से सिक्सटी एफ पी एस सेट कर सकता हूँ। दोस्तों डिवाइस के कुछ कैमरा सैम्पल्स मैं आपको क्लिक करके वीडियो में अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। इसकी अगर डिस्प्ले क्वालिटी की बात करें तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। एंड आपको साइड व्यूइंग एंगल भी दोस्तों बहुत ही अच्छे मिलते हैं, आप चेक कर सकते हो। मैंने दोस्तों ये वीडियो का रेजोल्यूशन मैक्स में रखा है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो twenty sixty and twenty sixty by sixty. दोस्तों डिवाइस की ऑडियो क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, लाउड एंड क्लियर है। दोस्तों डिवाइस के रिगार्डिंग अगर आपके पास कुछ भी क्वेश्चंस है तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिए, मैं ट्राई करूँगा उसको आंसर करने के लिए। एंड हो सके तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक कर देना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं अगली बार नए प्रोडक्ट के साथ। Till then bye bye, thanks for watching.